एक्शन एमेज और माजो परस्टियालिटी के मालेक सानी देवल आज अपना 67th बिर्थडे मना रहे हैं लेकिन क्या आपको पता है ये सीधे साधे दिखने वाले सानी देवल ने पिता को दिया था ऐसा जवाब कि धर्मिंदर की भी हो गई थी बोलती बन जी हाँ आज बिर्थरे स्पेशल में हम आपको सानी देवल के जिंदिकी के चंद किसों से रूबर कुराते हैं जो शायद बहुत कम लोग जानते हैं तो चलिए बताते हैं इसे वीडियो में उनके बारे में सनी देवल का असली नाम आपको ये जानकर हरानी होगी कि सनी देवल का असली नाम आजया सिंग देवल है उन्होंने अपने निक नेम से सिल्वर स्क्रीन पर धमाल मचाया और लोगों के जुबा पर भी यही नाम चड़ गया सरी देवल ने जब इस दुनिया में कदम रखा तब उनके पिता धर्मेंद्र जाने माने एक्टर बन चुके थे ऐसे में सनी के मन में भी बच्पन से ही एक्टर बनने का ख्वाफ पलने लगा इसके लिए उन्होंने बमिंगम में ओल्ड वॉल्ड थेयर्टर से एक्टिंग की पड़ाई भी की सनी दुयल ने फिल्म बेताप से बॉलिवूड डेब्यू किया था और ऐसा धमाल मचवाया कि शिरुवादी दौर में उनसे बहतरी इन एक्टरीन एक्टर ही नजर ही नहीं आता था गुपचुप तरीके से रचाई थी शादी सनी दुयल की एक्टिंग फिल्मों में देखकर फैंस जिस तरह रोमान से भर उठते हैं उसी तरह उनकी निजी जिन्दिगी भी थ्रिलर से भर पूर रही दरसल सनी दुयल ने साल 1994 के दौरान इंग्लिंड में पूजा से गुपचुप तरीके से शादी की थी पूजा का असली नाम लिंडा है जो ब्रिटिश इंडियन मूल की है दरसल लिंडा की मा जून सारा महल ब्रिटिश थी जबकि पिता कृष्ण देव महल भारतिय थे सनी से शादी के बार लिंडा ने अपना नाम बदल कर पूजा रख लिया था अलाकि करियर के चकर में सनी ने इस शादी को काफी समय तक छिपाई रखा आपको ये जानकर हरानी होगी कि एक फिल्म में सनी देवल अपनी पतनी पूजा के साथ भी नज़र आ चुके है इस फिल्म का नाम हिम्मत था सनी देवल एक दफा पापा धरमेंदर के साथ सलमान खान की शो दस का अदम में आये थे इस वरान फिल्मों में धरमेंदर की डांस को लेकर चर्चे शुरू हुई तो उन्होंने कहा जैसे ही फिल्मों में मेरे डांस की बारी आती थी मुझे घबराहट होने लगती थी जब सनी फिल्मों में आया तो मेरी इच्छा थी कि जो मैं कभी नहीं कर सका कम से कम सनी वो कर ले लेकिन इसका भी हाथ डांस में तंग रहा धर्मेंदर ने आगे बताया कि जब डांस को लेकर उन्होंने एक दफा घर पर सनी से बात की तो उसका कहना था बेटा बाप पर ही तो जाएगा सनी की यह बात सुनकर धर्मेंदर भी कुछ कहना सके साउथ में दिखेगा सनी द्वल का दमदार एक्शन सानी देवल एक बार फिर अपने धमाकेदार कमबैक को तयार है एक्टर एज़ी जीएम मूवी के साथ साउथ में अपनी एंट्री लेने जा रहे हैं यह सानी देवल की पहली साउथ फिल्म है वहीं मेकर्स ने अपनी इंस्टेग्राइम पर एक पोस्ट शेयर किया जिसमें उन्होंने लिखा स्जी जीम का टाइटल और फॉर्स लोग सूपर स्टार सानी देवल के बर्थडे पर रिलीस किया जाएका तो यह थी सानी देवल से जुड़े कुछ अन्नोन फेक्स और एक्टरों की आने वाली फिल्म का एक छूड़ास अपडेट हम उमीद करते हैं कि इस वीडियो के बाद आपको सानी पाजी के बारे में काफी कुछ अन्नोन फेक्स जरूर पता लगे होंगे और बॉलिवट के तारा सिंग को इंडिया टीवी शोबिस की तरफ से भी अवेरी हापी वर्थ डेग